हेलो बच्चों, सो आज हम लोग कंटिन्यू करेंगे चैप्टर नंबर टू का लास्ट पार्ट। ठीक है, इससे पहले वाले वीडियो हम लोगों ने देखा था लीवर और लीवर से निकलने वाले सिक्रीशन को, जिसको हम बाइल बोलते थे। बाइल के फंक्शंस देखे थे। क्लियर? सो आज हम लोग पढ़ेंगे पेनक्रियाज के बारे में, जो कि प्रेजेंट होता है बिहाइंड आवर स्टमक, स्टमक के पीछे प्रेजेंट होता है। ठीक है, अभी देखा था इससे पहले वाले वीडियो में जो लीवर था वो लार्जेस्ट ग्लैंड होता है बॉडी का। ठीक, अब लीवर के बाद सेकेंड लार्जेस्ट ग्लैंड जो होता है वो क्या होता है हमारा पेनक्रियाज, इसको हिंदी में कहते हैं अग्नाशय। क्लियर? अभी देखो पेनक्रियाज जो है ये क्या होता है, मिक्स ग्लैंड होता है। Pancreas is a mix gland. Mix gland का मतलब क्या होता है, जिसके अंदर दोनों हो, मतलब एक्सोक्राइन नेचर भी हो और इंडोक्राइन नेचर भी होता है। ठीक, एक्सोक्राइन नेचर क्या होता है, एक्सोक्राइन नेचर से ये क्या करते हैं, इनके अंदर एंजाइम का सिक्रेशन होता है, और एंडोक्राइन नेचर से ये रिलीज करते हैं हार्मोन को। ठीक है, अभी आगे देखो अगला क्या है कि जो एंडोक्राइन पार्ट होता है पेनक्रियाज का, ठीक है, जो एंडोक्राइन पार्ट पेनक्रियाज के अंदर बनाता है उसे अपन लोग आ, किस नाम से जानते हैं, उसको जानते हैं आइलेट ऑफ लैंगरहेंस बोलते हैं, आइलेट ऑफ लैंगरहेंस। क्लियर? अभी तुम आइलेट ऑफ लैंगरहेंस को देखो, ये तीन तरीके की सेल होती है इसमें, अल्फा सेल, बीटा सेल और delta cell. Islet of Langerhans के अंदर मान लेते हैं ये आइलेट ऑफ लैंगरहेंस है, इसमें तुम्हें तीन तरीके की सेल्स दिखाई देंगी, एक अल्फा सेल होगी, एक बीटा सेल होगी और एक डेल्टा सेल होगी। क्लियर? हाँ, तो अल्फा सेल का फंक्शन क्या है, बीटा सेल का क्या है, डेल्टा सेल का क्या है, इसकी बात कर लेते हैं। अल्फा सेल सिक्रीट करती है एक हार्मोन जिसका नाम होता है ग्लूकागोन। क्या सिक्रीट करती है? ग्लूकागोन। याद रखिएगा एंडोक्राइन नेचर हमेशा हार्मोन सिक्रीट करता है। तो अल्फा सेल, अल्फा सिग्नल जो भी सिंबल होता है, ये मैंने बना रखा है बीटा का और डेल्टा का भी, आपके लिए नया है तो इसको याद रखिएगा। तो अल्फा सेल जो है ये ग्लूकागोन हार्मोन निकालती हैं, बीटा जो है ये इंसुलिन निकालती है, इसको ऐसे याद रखेंगे बीटा इंसुलिन, ठीक है, और डेल्टा जो है ये सोमैटोस्टैटिन हार्मोन निकालती है। चलिए अब फंक्शन की बात कर लेते हैं, इन हार्मोन्स का फंक्शन क्या होता है, क्या चीज़ कंट्रोल करती है ये हार्मोन। देखो जो ग्लूकागोन हार्मोन है ये क्या करते हैं, ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करते हैं। देखो नाम क्या है, ग्लूकागोन, मतलब जो ब्लड ग्लूकोज लेवल को क्या करें, सॉरी इंक्रीज करते हैं, ब्लड ग्लूकोज लेवल को ग्लूकागोन क्या करते हैं, इंक्रीज करते हैं, ठीक है। अब अगला तो क्या था, बीटा सेल जो कि क्या निकालता है, इंसुलिन निकालता है। अभी इंसुलिन का फंक्शन क्या होता है, इंसुलिन हमारे ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है। मतलब अगर ब्लड के अंदर ग्लूकोज का लेवल बढ़ा हुआ है तो उसको खटाक से कौन कम कर देगा, इंसुलिन कर देता है, ठीक। अगला क्या है हार्मोन, सोमैटोस्टैटिन। सोमैटोस्टैटिन जस्ट क्या करता है, रेगुलेट करता है ग्लूकागॉन और इंसुलिन के सिक्रीशन को, ठीक है। तो सोमैटोस्टैटिन का फंक्शन क्या है, it regulates the secretion of glucagon and insulin. मतलब अगर ब्लड के अंदर ग्लूकोज लेवल बहुत ज़्यादा बढ़ा हुआ है तो क्या करेगा, जो सोमैटोस्टैटिन स्टिमुलेट करेगा बीटा सेल को, बीटा सेल इंसुलिन बनाएगा और इंसुलिन क्या करता है, ब्लड ग्लूकोज लेवल को कम करता है, ठीक है। अभी देखो ये जो इंसुलिन हार्मोन है इससे रिलेटेड एक डिसीज़ होता है, एबनॉर्मेलिटी होती है जिसे हम डायबिटीज़ बोलते हैं। तो जब भी ग्लूकोज का लेवल ब्लड के अंदर बढ़ा रहेगा, ठीक है, तो इंसुलिन को सिक्रीट होना है ताकि ब्लड ग्लूकोज लेवल को क्या कर दे, कम कर दे। लेकिन अगर इंसुलिन ना सिक्रीट हो, रिलीज ही ना हो ब्लड के अंदर, आए ही ना, तो ग्लूकोज लेवल बढ़ा रहेगा और लगातार ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ा रहना, परसिस्टेंट रहना, ठीक है, लगातार बढ़े रहना कहलाता है डायबिटीज़, यानी कि आम भाषा में बोले तो शुगर की बीमारी हो जाती है, ठीक है। तो अभी देखो मैंने इंसुलिन और ग्लूकागोन को यहाँ डायग्रामेटिकली समझाने की कोशिश किया हूँ। ये जो आपको दिख रहा है ये रेड से, इस ये पूरा क्या है, ब्लड वेसल है, उसके दोनों तरफ सेल्स आपको दिखाई गई हैं, ठीक। ये इंसुलिन है आई से और ये क्या है, ग्लूकागोन है, क्लियर। ये इंसुलिन है और ये ग्लूकागोन। देखो इंसुलिन क्या करता है, इंसुलिन बिल्कुल चौकीदार की तरह होता है। जैसे कहीं भी ग्लूकोज लेवल बढ़ा मिलेगा, देखो ब्लैक से मैंने ग्लूकोज बनाया है, ग्लूकोज लेवल बढ़ा मिलेगा, ये खटाक से ग्लूकोज के किसके अंदर डाल देगा, सेल के अंदर भेज देगा, ठीक है। तो इंसुलिन क्या करता है, ब्लड के अंदर जितने भी ग्लूकोज मॉलिक्यूल है उनको सेल के अंदर भेज देता है। अब ग्लूकागोन इसका एंटागोनिस्ट होता है, मतलब उल्टा, मतलब अगर ग्लूकोज के, आ, का लेवल सेल के अंदर ज़्यादा है और ब्लड के अंदर कम है तो ग्लूकागोन क्या करेगा, सेल से ग्लूकोज खींच के किसके अंदर ले आएगा, ब्लड के अंदर। तो ग्लूकागोन जो है ब्लड ग्लूकोज को लेवल को बढ़ाता है और इंसुलिन घटाता है। तो अगर किसी का ब्लड ग्लूकोज लेवल बढ़ा हुआ है, ठीक है, कम नहीं हो रहा है, तो इसका मतलब या तो उसके पास इंसुलिन की क्या होगी, डेफिशिएंसी होगी, पहली कंडीशन, ठीक है। दूसरा क्या होता है कि यहाँ पे रिसेप्टर्स जो होते हैं जिसके थ्रू अंदर जाता है ग्लूकोज, मतलब जो ओपन होता है रास्ता, चैनल जो ओपन होता है वो ख़त्म हो जाता है। तो अभी उतना नहीं जाना है डीप में, बस इतना याद रखना है तुम्हें, इंसुलिन की जनरली डेफिशिएंसी से ही क्या हो जाता है, डायबिटीज़ की बीमारी हो जाती है। बात क्लियर हुई? तो ये बात थी एक्सो सॉरी एंडोक्राइन नेचर की, ठीक है, पेनक्रियाज के एंडोक्राइन नेचर की, जो कि हार्मोन निकालता था। अब हम पढ़ेंगे एक्सोक्राइन नेचर के बारे में। तो देखो पेनक्रिया पेनक्रियाज का एक्सोक्राइन नेचर क्या बना है, क्या रिलीज आउट करेगा? ये रिलीज आउट करेगा डाइजेस्टिव एंजाइम, ठीक है। यहाँ पे एंजाइम कर लेना, हार्मोन लिख दिया यहाँ पे, हार्मोन की जगह तुम एंजाइम राइट कर लेना। तो क्या रिलीज आउट करेगा? डाइजेस्टिव एंजाइम रिलीज करेगा, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अब अगला क्या है कि कौन कौन से एंजाइम पेनक्रियाज से निकलेंगे। देखो जो एंजाइम पेनक्रियाज से निकलेंगे उन्हें क्या बोलेंगे हम लोग? पेनक्रियाटिक एंजाइम के नाम से जानेंगे, ठीक है, उनको बोलेंगे पेनक्रियाटिक एंजाइम। तो यहाँ पे मैंने राइट कर रखा नेम सिक्स एंजाइम जो कि पेनक्रियाज से निकलते हैं, ठीक है, chymotrypsinogen, trypsinogen, procarboxypeptidase, lipase, amylase, nuclease. तो ये छह एंजाइम है जो कि पेनक्रियाज के द्वारा रिलीज किए जाते हैं, ठीक। अगर इनको याद करने का ट्रिक की बात करूं तो देखो इसका याद करने का सिंपल सा ट्रिक है, सभी का फर्स्ट ले लो लेटर पी एल ए एन। अब देखो कुछ लिखा है यहाँ पे सिटी प्लान, ठीक है। जैसे बहुत लोग होते हैं ना गांव में रहते हैं तो वो सिटी में मतलब बसने का सोचते हैं, तो सिटी में रहने का प्लानिंग कर रहे हैं, तो सिटी प्लान, तो ऐसे याद कर C T plan, C for chymotrypsinogen, trypsinogen, procarboxypeptidase, lipase, amylase और न्यूक्लियस, ठीक। अब इन एंजाइम्स को आप याद करेंगे कि यही चीज़ सेम आपको टेंथ क्लास में मिलेगा, इलेवेंथ में भी मिलेगा, तो आप अच्छे से यहीं पे याद कर लें, ठीक है। तो सिटी प्लान से आप एंजाइम को याद कर लीजिएगा। चलिए आगे बढ़ते हैं हम लोग। देखो पेनक्रियाज का जो सिक्रीशन है वो कैसे आता है? पेनक्रियाज का सिक्रीशन उसी लीवर के रास्ते, लीवर का जो सिक्रीशन था उसी के साथ साथ पेनक्रियाज का जो सिक्रीशन है, जो भी एंजाइम है वो रिलीज आउट हो जाता है किसमें? स्मॉल इंटेस्टाइन के फर्स्ट पार्ट जिसका नाम होता था डिओडेनम। तुम्हें याद हो तो स्टमक तुमने पढ़ा था, नहीं अगर याद हो तो बुक में देख लेना। सबसे पहला पार्ट क्या था स्मॉल इंटेस्टाइन का, इसको हम लोग बोलते थे डिओडेनम। और डिओडेनम से चल के लीवर से और इधर पेनक्रियाज से, ठीक है, अभी ऊपर वाले स्लाइड में है, अभी देखते हैं। इधर लीवर से इधर पेनक्रियाज से सिक्रीशन आता था, कहाँ ओपन आउट होता था? ये लीवर और उससे आता था, ये ओपन आउट होता था डिओडेनम के अंदर, यानी कि स्मॉल इंटेस्टाइन के फ़र्स्ट पार्ट में, ठीक है? अभी role of pancreatic enzyme pancreatic enzyme का रोल देख लेते हैं क्या क्या है। देखो, सबसे पहला क्या है? काइमोट्रिप्सिनोजेन ट्रिप्सिनोजेन जहाँ भी जेन वर्ड रहे, जेन का मतलब इनएक्टिव है मतलब ये फ़ंक्शन नहीं करेगा, पहले इसको एक्टिव बनाना है। तो एक्टिव बनाने के लिए क्या किया जाता है, देखो देखो, जो तुम्हारा काइमोट्रिप्सिनोजेन है, जो काइमोट्रिप्सिनोजेन है, इस पे एक हार्मोन आता है जिसका नाम होता है एंटेरोकाइनेज। क्या नाम होता है? एंटेरोकाइनेज। एरो के ऊपर मैंने दिखाया है, देखो हार्मोन आता है जिसका नाम होता है एंटेरोकाइनेज। ये काइमोट्रिप्सिनोजेन जो कि इनएक्टिव है, इसको एक्टिव करता है काइमोट्रिप्सिन में। किसमें कन्वर्ट करता है? काइमोट्रिप्सिन में। तो पूछा जाता है बहुत बार और नीट में भी आया था अभी जल्दी में, पूछा गया था कि which hormone activates the chymotrypsinogen. तो याद रखें chymotrypsinogen is activate by the enterokinase, और किसमें कन्वर्ट करता है उसको? काइमोट्रिप्सिन में कन्वर्ट करता है, ठीक है। अगला क्या है तुम्हारा? ट्रिप्सिनोजेन। ट्रिप्सिनोजेन भी क्या होता है? इनएक्टिव है, जेन लगा है, तो इसको फर्दर एक्टिवेट कौन करता है? वही जो काइमोट्रिप्सिन है जो बना हुआ है, यही आगे चल के इसको एक्टिवेट करता है और ट्रिप्सिन में कन्वर्ट कर देता है। तो काइमोट्रिप्सिनोजन को एक्टिवेट एंटेरोकाइनेज किया और ट्रिप्सिनोजन को एक्टिवेट काइमोट्रिप्सिन करता है। क्लियर? तो अब ये दोनों हार्मोन एक्टिवेट, एंजाइम एक्टिवेट हो गए, ठीक है। अब ये क्या करते हैं? ये एंजाइम प्रोटीन डाइजेशन में हेल्प करते हैं। ऊपर के तीनों सिटी काइमोट्रिप्सिनोजेन, ट्रिप्सिनोजेन और प्रोकार्बोक्सी पेप्टाइडेज, ये तीनों एंजाइम प्रोटीन के डाइजेशन में हेल्प करते हैं। डाइजेशन का मतलब क्या होता था? हाँ, सिंपलर फॉर्म में तोड़ देना, ब्रेक कर देना। तो प्रोटीन जो है वो टूट जाएगा डाईपेप्टाइड्स में। डाईपेप्टाइड्स मतलब जिसमें केवल दो पेप्टाइड बॉन्ड बचे। देखो ये मैंने यहाँ बना रखा है। डाईपेप्टाइड का मतलब जिसमें केवल दो पेप्टाइड बॉन्ड बचे, मतलब amino acid, amino acid, amino acid जुड़ के ही क्या बनाता था? प्रोटीन। प्रोटीन कैसे बनता है? जब बहुत सारे एमिनो एसिड आपस में जुड़ जाते पेप्टाइड बॉन्ड से, ठीक है। देखो यहाँ नेम में क्या, डाई पेप्टाइड, डाई मतलब दो, पेप्टाइड मतलब बॉन्ड, तो जिसमें केवल दो बॉन्ड हो पेप्टाइड बॉन्ड, ठीक है, तो उन्हें हम क्या बोलेंगे? डाई पेप्टाइड। तो प्रोटीन को एकदम सिंपलर फॉर्म में तोड़ देता है और डाई पेप्टाइड के अंदर कन्वर्ट कर देता है काइमोट्रिप्सिन, ट्रिप्सिन और प्रोकार्बोक्सी पेप्टाइडेज। अगला एंजाइम था एमाइलेज। देखो एमाइलेज कहीं भी हो, एमाइलेज क्या करता है? कार्बोहाइड्रेट का डाइजेशन। तो स्टार्च एक कार्बोहाइड्रेट है जो कि प्लांट से हमें मिलता है जनरली, ठीक है। तो एमाइलेज क्या करता है? जो भी पेनक्रियाज से निकलने वाला एमाइलेज है, पेनक्रियाटिक एमाइलेज, इसको कन्वर्ट कर देता है किसमें? डाइसेक्राइड में। डाइसेक्राइड मतलब ऐसा कार्बोहाइड्रेट जिसमें दो यूनिट हो उसे हम डाइसेकेराइड कहते हैं। तो स्टार्च कन्वर्ट कर दिया जाता है डाइसेकेराइड में, ठीक है। अगला है लाइपेज। लाइपेज क्या करता है? ये फैट के डाइजेशन में हेल्प करता है। जहाँ भी लाइपेज वर्ड हो, ये किसके डाइजेशन में हेल्प करेगा? फैट के डाइजेशन में हेल्प करेगा, ठीक है। चलो अभी देखो फैट जो है, या फिर तुम फैट को ऑयल भी बोल सकते हो, इसको लाइपेज की प्रेजेंस में क्या किसमें कन्वर्ट कर दिया जाएगा? डाइग्लिसराइड या फिर मोनोग्लिसराइड में कन्वर्ट कर दिया जाएगा, ठीक है। डाइग्लिसराइड या फिर मोनोग्लिसराइड में कन्वर्ट कर दिया जाएगा। एक और एंजाइम था अगला, न्यूक्लियेजेस, ठीक है। न्यूक्लियेजेस क्या करता है? जो भी न्यूक्लिक एसिड है उसको ब्रेक कर देता है न्यूक्लियोटाइड और न्यूक्लियोसाइड्स में, ठीक। अब न्यूक्लिक एसिड कहाँ होता है? न्यूक्लिक एसिड मतलब जो भी हम फूड खाते हैं उसके साथ सेल खा ही रहते हैं, तो सेल के अंदर क्या होता है? डीएनए और आरएनए भी होता है। तो डीएनए और आरएनए किसका बना होता है? न्यूक्लिक एसिड का बना होता है। तो उसको भी डाइजेस्ट करने की ज़रूरत पड़ती है, तो उसको उसके डाइजेशन के लिए एंजाइम है न्यूक्लिएजेस। क्या है? न्यूक्लिएजेस। क्लियर। तो ये बात थी पेनक्रियाज की। अब देखेंगे हम लोग स्मॉल इंटेस्टाइन के बारे में।